बात करते हैं spherical polar coordinate के बारे में तो देखो हम क्या करते हैं पहले किसी point P का origin से distance 2D और 3D में कैसे निकालते हैं उसको देख लेते हैं ठीक है वो clear रहेगा तो इसमें जादा बताना नहीं पड़ेगा ठीक क्योंकि इसमें थोड़ा सा पहले derive करना पड़ेगा अज़्यकत polar coordinate में और derivation के लिए आपको जो अभी बता रहें 2D और 3D में किसी point का origin से distance निकालना आना चाहिए वो clear रहेगा तो उसमें जदा बताना नहीं पड़ेगा ठीक है तो पहले पहुचे होगे जब आप यक्स एक्सिस में स्मॉल यक्स और वाई एक्सिस में स्मॉल वाई ट्रेवल कियो होगे तो point पहुचे होगे तो point पी का origin से distance कितना होगा बताओ कैसे बताओगे आप इसको जोइंट करोगे फिर क्या होगे कि सब्सक्रा तो यह हमारे पास आरहे तो यहां पर यह थी एक्स है तो देखो ड्रेंगल को में देखो इस प्रपेंट को यमग में देखो ऑगर हम इसका स्कॉार्ठ प्रस इसका स्कॉार्ठ करें तो वहीं मिलना ही जो आपका आर स्कॉार्र है प्लेंट की बात कर रहे थे अगर अगर एक्सिस भी आइड कर दो ठीक है तो क्या होगा यह प्लेम माना था तो ऊपर और नीचे जो एक्सिस जाएगी उसको जैड़ेंगे ठीक है तो देखो वहां पर देख रहे हैं एक सिकेंड रूखो काड़िव करता है सपोस्फ कर लो यह हमारे पास यक्स यक्स-ठ सब्सकार्ण यह तीस्रा एक्सिस जेड और यह जेड डास ठीक है यक्सफ वाइएक प्लेम के अंदर है और जेड क्या है प्लेम के उपर नीचे है टिक कहीं है सब्सक्राइब कर लो कोई पॉइंट यहां प्री पे है इस पॉइंट पी का ओरिजिन से डिस्टन्स बताना है सब्सक्राइब अभी वह आर हमने मान लिया है अब इसी आर का वैल्यू फाइंड कैसे करोगे ठीक है तो पी पॉइंट का क्वाइंट कितना है होगा यहां पर कियो होगे पहले आपने क्या किया है एक से कि एक से टुको इसमें क्या होगा यक्स होगा और एक्स्स ट्रेवल और से में और सपोज करो हो क्या है जिसका क्या होगा यutक। युआ क्या होगा अब इस युआ की बार क्या किया अगर small स्वाच आइक्सिस क्या माना इस प्लेन के उपर व प्लेन इचावाला ज्रीक्सिस् física क्या करना है हमको और जिस्टेंस निकालना तो पहले क्या करते हैं और जिस यह यंप्वाइंट से आपने परपेंडी कुलर ऊपर ट्रेवल किया थीक है यह यांप्वॉंट क्या है टू ईसके बाद हम हमने क्या कि रिवल कर लिया तो इसको और जिस से जॉइन कर दू अब यहांपर है इसको जॉइन किया जितनको ये एक्सिस के अंदर इस्वावल जेट डिश्टेंस ट्रेवल गिया तो इसके और इसके बीच में एंगल कितना होगा 90 डिगरी यह पॉइंट किया है तूड़ी के अंदर और अपने उसके बाद ऊपर सीधे ऊपर की डिरेक्शन में ट्रेवल किया प्लें के ऊपर मतलग इसक अब देखो सब्सक्रों यहां पर तुम्हारा ओ है यह यम है और यह से यम यह डिस्टेंस कितना है अंडर रूपत ऑफ यक्स स्कॉर प्लस वाई स्कॉर यम से पी कितना डिस्टेंस है स्मॉल जेट हमने मान के रखा और यह कितना एंगल है 90 डिगरी हमको मालू चल गया क्य यह क्या माना था तो हमारे पास आर का स्कॉर कितना आ जाएगा अंडर रूट पहले मतलिकों क्योंकि अभी तुम यहां पर लिखा हुआ ठीक है पहले क्या करना इसका स्कॉर करोंके तो रूट हट जाएगा अब इसमें से रूट हटाओ तो रूट क्या मिलेगा अंडर रूट अभी इसके अंदर इसको यूज करेंगे ठीक है इसको नोट कर लो उसकी बात करते हैं इस पैरिकल कोटिक है तो पहले क्या करो एक एक बना लो यह यक्स यह यकस डैस और यह आपका वाई इसका कोई यहां पर है जिसका काडिशन कोईनेट का मत्तर जो आप नौर्मली पढ़ते भी तक कर रहे हो ठीक है किसी पॉइंट पी का लोकीशन जूका हुआ है उसको बोलो तो यहां पर जैड क्यू बनाया क्लेयर हुआ क्योंकि हमको जैड़ेक्स से 3D नहीं बन सकता है इसलिए थोड़ा सा एड़ेस्ट करना पड़ता है तो देखो यह हो गया इतना अब क्या करो इस पॉइंट पी से यक्सवाई प्लेन के अंदर यह पर पेंडिकुलर आया यह क्या इस प्लेन से कितना होगा क्लेर बात है पिछला जो ने यहां पर दिखा त को बोल दो पॉइंट यह मिला तो आपको क्या मालूम है क्या है एक दूसरे पर 90 डिगरी है क्योंकि और यह क्या है यह क्या है एक जिस्ट के लिए वह सबस्त्रक्त कर दो अगे जुका हुआ है तो यह जो आप आतअर र्तिटा और यह रहा है इसको क्या बुला जाता है डी सप्रेंट Advisory काटिशियल कोडिने पूछ उचाई बस इतना अब क्या करता है क्या किया क्या कोडियन और इन दोनों के बीच में रिलेशन निकालते हैं जिसके क्या करेंगे अगर हम को यह दिया रहे हैं ये दिया रहा है तो इसमें आपका किस के बराबर है जितना भी होगा ठीक है जो जितना भी होगा वह उपर वाले पॉइंट को तो वो किसके बराबर है, small z के बराबर है, तो हमको इस relation मिलेगा, कि अगर हम क्या करें, op cos theta ले ले तो वो किसके बराबर मिलेगा, z के बराबर, क्योंकि यह theta पर जुका हुआ है, अगर op का cos theta ले लोगे, तो किसके बराबर मिलेगा, इसे small z के बराबर, मतलब यह भी further किसके के बराबर पी कितना है आर के बराबर तो ऑप को चैटा में मिल गया तो हम को जड़ और यहां पर पर रिलेशन मिलेंस आपका जो इस बराबर है आप इम के बारे में तो OEM क्या है, small u के बराबर है, तो देखो, यह जो OP cos theta लिया, तो यहां मिला, अगर OP का sin theta लोगे, तो यहां पे आ जाओगे, मतलब क्या है, जो आपका OEM है, वो किसके बराबर है, OP sin theta के बराबर है, OP cos theta लिया, तो यहां पे आया, sin theta लोगे, तो OEM मिल जाएगा, मतलब यह किसके बराबर है, OP sin theta के बराबर है, मतलब क्या, यह R sin theta के बराबर है, यहां से हमको दो relation मिल लिया, तो देखो, अगर हम क्या करें, एक और बात बता लें, यहम ने क्या किया था, X axis से जितना यह OEM जुका हुआ है, उसको 5 बला था, ठीक है, उसका भी निकाल लेते हैं कि X coordinate कितना होगा, यह जो YUM point कोई है, कोई point YUM है, जिसका coordinate कुछ होगा, क्या होगा, नहीं मालूं, ठीक है, तो वो कैसे बना होगा, वो YUM point plane के अंदर है, तो plane के अंदर हमने कितना X म Y में travel किया, उससे बना होगा, तो X axis के along कितना हमने travel किया, उसको कोई point बोला, small X बोला, और Y axis के along कितना travel किया, उसको क्या बला, कोई point small Y बोला, ठीक है, तो हमको एगर क्या करते हैं, इस small Y की value को भी निकाल लेते हैं, ठीक है, तो अगर आप क्या करोगे, OEM का cost लोगे, य OEM का cost theta लोगे, तो वो क्या हो जाएगा, small Z की बराबर होगा, अगर OEM का sin theta लोगे, तो वो क्या होगा, यह small Y के बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि यार, यक्स और Y क्या है, एक plane के अंदर है, और एक दूसरे के perpendicular है, यह Z को मत देखो, यह Z plane के ऊपर और नीचे है, ठीक है, तो क्या किया, OEM का cost phi लिया, तो यह मिला, OEM का sin phi लिया, तो small Y मिला, मतलब आपका small X किस के बराबर होगे और OEM किया निकला, OEM निकला था, आर साइल, ठीक होगे किसके बराबर है, है और साइन ऍ Zustand कोष स्पाइबर है किसकी बड़ापर है और स्मॉल वाई किसकी बड़ापर साइन पाई को घाइं आप कि वाई का आपका remember साइन ध्य साइन फाइड के बड़ापर है तो डेको प्लेन की अंदर यह जो सभ्वाइन सब्सक्राइब लाएं कि स्कुण यहां करते हैं silos होना चाहिए चाहिए तो यहाँ फे होना होला होका फिटा को स्कॉइर है के बराबर यहां पर इधर वाले में क्या करो स्कूराइब जो एंवन स्कूराइब तीट भी तो सिमप्री क्या मिला यक्स स्कूराइब भाइब टीक है तो देखो यह जो आर स्कूराइब तीटा ये किसके स्क्वार के बन जाएगा मतलब क्या अगर हम सिर्फ या आर साइन थीटा का वैलू निकाले तो वह किसके बराबर होगा प्लस य स्क्वार के बराबर है स्क्वार का वैल्यू पहले निकाला था अब क्या था को और साइन थीटा को आर कॉस्टीटा से डिवाइड कर दो थीक है तो अधान थीटा तो क्या निकला है अंडरूट निकला लोगे तो क्या हो जाएगा फिर नीचे जाएगा फिर उसको ऊपर ले जाओगे तो क्या बनेगा टैन एल आणिवर्ट में फिरी नाएक है क्या क्या जो करते हैं तो कडिन करते हैं तो सबक्राइब आ था ठाष अब दो cięषान की मिलिए तो टेक thoughtा झालते हैं तो में अब एक्वेशन जी बना दो और थ beginnings खल तो तो सो उस्ता क्या है जिए आपके नि does सुछ तीटा से साइन थीटा साइन थीटा साइन वारी दिवाइट में क्या वी बी जैंट फीटा कोस थाइ सब्सक्राइब तो लिख लो इसको कोई यक्स को मारे पास पास अब क्या करते हैं आग की बात करते हैं तो यह को इसको कोई एक्वीशन बनाओ लिटा अलफा और बीटा को क्या करो पहले करो इसको यह करके तो तुमको अलफा का स्कॉयर करोगा क्या मिलेगा और स्था है एक यह इसको अब मिलेगा ढक्राइब इनको अच्छा ये क्या हो जाएगा क्या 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 बचेबाने पास कॉस्च्च्च्च्च्च्च्चा स्व centralized बचेगा लेफ्ट और और राइएंट अच्च्च गार मैं यक्स्च्च्च्तदटट में सिर्द स्कॉर थेटा को वेल्यू बचा क्या हमारे पास बचा उपर में आर स्कॉर्ड क्या आगे यह फॉर्मूला हमने स्टार्टिंग में निकाला था कि आर का वायलू कोई दी में चेंज नहीं होता तो देखो प्लिशा clock प्लिर कोडिनेट वी वा सब्सक्राइब छीरlaim Nevertheless थीटा और थीटा का वेलु आपका ऐसे निकलेगा 5 यहां फाइक का यह सющ च्टिक है तो क्या करों को Hear सब कर लो कुछ गोस्टिन करतें किंपर करनेटें किस्टिन एक प्रहु张 स्पैरिकल कॉडिनेट पहले किया करते हैं निकलता है अंडरूट इसको भॉलतो या इसको जैड बोल ठीक है तो आर कैसे निकलेगा अंडरूट आप स्टी इसक्वाइट लिए कितना हो गया 41 950 मतलब क्या यह अंडरूट 50 हो गया तो उसको ओपन करो गया तो 7749 संधिंग आगे का रही पॉइंट चलो 77 लेलो आपके पास 7.07 था यह तोड़ा बड़ा चिदे तरह होता है ठीक है पिरका निकलना तो पाका एंडरूट याक्स इसक्वाइर प्लस वाई स्क्वाइर पांच जेड़ क्या है त्रिका स्क्वाइर नाइन वाइ स्क्वाइर यह क्या 25 होगा 25 हो जाएगा 25 बहार निकालोगे तो 5 बचेगा 5 by 5 कितना 1 हो जाएगा मतलब क्या simply बचेगा 10 inverse 1 बचेगा और 10 inverse 1 किसका वेल्यू होता है बलो बलो 10 inverse 1 का मतलब क्या हमारे पास theta is equal to कितना मिला 45 डिग्री ठीक है तो हमारे पास theta कितना आ गया 45 डिग्री आ गया और क्या 5 है तो 5 कैसे निकलता है 10 inverse of y by x तो y कितना है y है 4 x कितना है 3 मतलब क्या हमारे पास यह आ गया 10 inverse 3 x 4 y 3 इसको solve करोगे कितना मिलेगा 3 x 4 करोगे तो 3 बंजा 3 1.0 3 1.33 यह से यहाता रहेगा तो क्या करोगे अब इसका क्या करोगे स्पैरिकल कोडिनेट लिखना चाहो तो सपोस्पोस कर लो यह कोई पॉइंट था जिसका कार्टिशन कोडिनेट यह था उसका श्पैरिकल कोडिनेट क्या क्या बनेगा चलो यहां पे लिखो दिखेगा ना इसका बनेगा पहले क्या आता है तो और का मतलब 7.07 फिर क्या आता है थीटा मतलब 45 डिगरी फिर क्या आएगा फाई मतलब 1.33 झाल जाएगा i. झाल इन newặt पalay ओिखेगा लमक पित्सा है मतलब 5 डिभरी ऑँरी जा प्लेटर क्या खिखेगा तार स'Mच इस वैम्जमार से अंपल 2.3 टीभरी फितには हो दो बनेगा आता है react हत्स papel अभ गउतक्या समस्ट निवत्स sonरा है